हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आप में से जो लोग मुझे नहीं जानते, मेरा नाम है sanjiv kumar jindal। मैं पिछले 26 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और मैं आपके लिए पार्ट टाइम और फुल टाइम जॉब से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। दोस्तों, अगर आपको अंग्रेजी भाषा बोलना और लिखना नहीं आता है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही सीख सकते हैं और वो भी 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। और आपको रोज सिर्फ 10 मिनट का ही समय निकालना होता है। ये अंग्रेजी बोलना और लिखना सीखने का तरीका 100% प्रैक्टिकल है दोस्तों, और आज तक करोड़ों लोग पूरी दुनिया में अपने घरों में बैठकर अपने खाली समय में इस तरीके से एक बहुत अच्छी अंग्रेजी भाषा सीख चुके हैं। देखिए दोस्तों, एक क्लासरूम में जाकर अंग्रेजी सीखने का समय हर किसी के पास नहीं होता है और उसमें तो पैसे भी लगते हैं। एक अमेरिकन कंपनी ने सन 2011 में एक बहुत ही बढ़िया मोबाइल ऐप बनाई जिसका नाम है Duolingo, और आज तक 20 करोड़ से ज्यादा लोग पूरी दुनिया में इस Duolingo ऐप के जरिए अंग्रेजी बोलना और लिखना सीख चुके हैं। अगर आपको बिल्कुल भी अंग्रेजी भाषा का ज्ञान नहीं है तो भी आप Duolingo ऐप के जरिए अंग्रेजी भाषा सीख सकते हैं। अगर आपको थोड़ी बहुत अंग्रेजी आती है तो आप ज्यादा अच्छी अंग्रेजी Duolingo ऐप के जरिए सीख सकते हैं। और अगर आपको पहले से ही अंग्रेजी भाषा का काफी अच्छा ज्ञान है तो भी आप दोस्तों अपनी अंग्रेजी को और ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं Duolingo ऐप के जरिए। आपकी उम्र चाहे 10 साल है या 80 साल, आप Duolingo ऐप के जरिए अंग्रेजी भाषा बोलना और लिखना सीख सकते हैं। आप में से काफी लोग ये सोच रहे होंगे, यार एक मोबाइल ऐप से अंग्रेजी भाषा कैसे सीखी जा सकती है? तो मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा कि कैसे एक भी पैसा खर्च किए बिना अपने नए पुराने मोबाइल फोन से ही आप अपने खाली समय में रोज सिर्फ 10 मिनट लगाकर अंग्रेजी भाषा का अच्छा खासा ज्ञान पा सकते हैं। दोस्तों, अंग्रेजी भाषा का अच्छा ज्ञान होने से पूरी दुनिया के दरवाजे आपके लिए खुल जाते हैं। अंग्रेजी भाषा दुनिया के हर देश में बोली जाती है दोस्तों। अंग्रेजी एक इंटरनेशनल भाषा तो है ही, अगर आप पूरी दुनिया से फ्रीलांसिंग करके पार्ट टाइम कमाई करना चाहते हैं तो उसके लिए भी अंग्रेजी भाषा का अच्छा ज्ञान होना बहुत आवश्यक है दोस्तों। मैं आपको इसी वीडियो में प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि कैसे आप Duolingo ऐप से अपने घर बैठकर अपने खाली समय में अंग्रेजी भाषा बहुत जल्दी सीख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आज के वीडियो में एक दस हजार रुपए का गिव अवे भी है। मैं इस वीडियो के आखिर में आपसे एक आसान सा सवाल पूछूंगा, आपको उसका जवाब इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर देना होगा और सही जवाब देने वाले लोगों में से 10 लोगों को चुना जाएगा और उन्हें तुरंत एक एक हजार रुपए का paytm cash भेज दिया जाएगा। सारी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं अब आपको मोबाइल फोन पर लेकर चलता हूं और दिखाता हूं कैसे आप Duolingo ऐप से अंग्रेजी सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पर लेकर आ चुका हूं। अब देखिए, मेरे मोबाइल फोन में जो प्ले स्टोर है, मैं यहाँ क्लिक करता हूं। अब मैं ऊपर सर्च में डालूंगा Duolingo. अब मैं इसको इंस्टॉल कर लूंगा। मैंने Duolingo ऐप का एक डाउनलोड लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है। आप जैसे ही वहां से क्लिक करेंगे, आप इस जगह पहुंच जाएंगे जहां पर अब मेरा स्क्रीन आपको दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद इंस्टॉल पर क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही बढ़िया ऐप है। अब तक इसके 100 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड्स हो चुके हैं। 4.7 की इसकी रेटिंग है। इससे बढ़िया ऐप इंग्लिश सीखने के लिए और कोई नहीं है। अब मैं इसको ओपन कर लूंगा। तो फ्रेंड्स, अब जहां लिखा हुआ है गेट स्टार्टेड, यहां पर क्लिक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आप Duolingo ऐप से ना सिर्फ बहुत अच्छी इंग्लिश बोलना लिखना सीख सकते हैं, इसके अलावा और बहुत सारी भाषाएं हैं जो आप सीख सकते हैं। आप देखेंगे Spanish, French, German, Italian, Japanese, Chinese, Russian, Korean, Portuguese, Arabic, Dutch, Swedish, बहुत सारी भाषाएं हैं। इवन हिंदी अगर आपको नहीं आती है किसी को तो वो सीख सकता है, ठीक है। बहुत सारी भाषाएं हैं दोस्तों, पूरी दुनिया की भाषाएं हैं। और अगर मैं मोर पे जाऊंगा तो और बहुत सारी हैं, ठीक है। लेकिन आज हम Duolingo ऐप से सिर्फ इंग्लिश बोलना, लिखना और पढ़ना सीखने आए हैं, ठीक है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि कैसे सिर्फ रोज 10 मिनट लगाकर आप अच्छी इंग्लिश बोलना, लिखना और पढ़ना सीख पाएंगे बिना एक पैसा खर्च किए, अपने खाली समय में और अपने नए और पुराने मोबाइल फोन से ही। तो फ्रेंड्स, सबसे ऊपर जहां लिखा है अंग्रेजी सीखें हिंदी से, ठीक है, यहां मैं क्लिक करूंगा। अब देखिए यहां लिखा हुआ है this will change the app's interface to Hindi, you should only choose this option if you already speak Hindi. यानी कि अगर आपको हिंदी आती है तो आप ओके कर दें। अब देखिए मैं यहाँ ओके पे क्लिक कर दूंगा। अब देखिए फ्रेंड्स, Duolingo मोबाइल ऐप इस तरह से बनाई गई है दुनिया के बेहतरीन एक्सपर्ट्स या विशेषज्ञों के द्वारा कि उसमें आपको अंग्रेजी सिखाने से पहले Duolingo ऐप ये पूछता है कि आप अंग्रेजी भाषा किस पर्पस के लिए सीखना चाहते हैं, यानी किस लिए सीखना चाहते हैं, ताकि ये आपको उसी तरह की अंग्रेजी आसान भाषा में सिखाएगा। अगर आप नौकरी के अवसर पाने के लिए अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो वो तरीका अलग है, तो आप ऊपर क्लिक करेंगे। दिमाग की कसरत करने के लिए अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो वो आपको अलग तरीके से सिखाई जाएगी। परिवार और दोस्तों के लिए अगर आप अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो वो और तरीका है सिखाने का। संस्कृति कल्चर के लिए, यात्रा करने के लिए, यानी कि अगर आपको विदेश यात्रा करनी है इसलिए आप अंग्रेजी सीख रहे हैं तो वो अलग तरीके की अंग्रेजी आपको सिखाएगी Duolingo ऐप। पढ़ाई करने के लिए अगर आप अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो Duolingo ऐप उस तरह से फिर आपको अंग्रेजी सिखाएगा। अगर कोई अन्य कारण है तो आप नीचे अन्य में भी क्लिक कर सकते हैं। मैं ये समझता हूं कि आप अभी फ़िलहाल ज़्यादातर लोग अपने लिए कमाई करने के लिए, नौकरी पाने के लिए, कोई फ्रीलांसिंग का काम करने के लिए, बाहर के मुल्कों से बिजनेस प्राप्त करने के लिए अंग्रेज़ी सीखना चाहते हैं, तो सबसे ऊपर जो लिखा है नौकरी के अवसर, मैं फ़िलहाल ये क्लिक कर दूंगा और आपको ये दिखाऊंगा कि किस तरह से आप अंग्रेज़ी सीखेंगे Duolingo ऐप से, जो कि आपकी मदद करेगा नौकरी पाने के लिए या ओवरसीज़ बाकी मुल्कों से बिजनेस डिस्कस करने के लिए वगैरह वगैरह। ठीक है, तो मैं नौकरी के अवसर पर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए अगला ऑप्शन आया है एक लक्ष्य चुने, यानी कि जब आप Duolingo ऐप से कमाई करने के लिए अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो आप कितना समय लगाने के लिए तैयार हैं एक दिन में। अगर आप आसान तरीके से सीखना चाहते हैं तो एक दिन में पाँच मिनट भी लगाएंगे तो धीरे-धीरे करके आप Duolingo ऐप से अंग्रेजी बोलना, लिखना, पढ़ना सीख लेंगे। साधारण तरीके में करीब 10 मिनट आपको रोज लगाने हैं जब भी आपके पास समय हो अपने मोबाइल फ़ोन पर। गंभीर, अगर आप बहुत गंभीर हैं अंग्रेजी सीखने के लिए तो आप 15 मिनट लगा दीजिए। और अगर आप बहुत ज़बरदस्त तरीके से मेंटली प्रिपेयर्ड हैं, दिमागी तौर से तैयार हैं कि आपको अंग्रेजी जल्दी से जल्दी और बढ़िया ज़बरदस्त सीखनी है, तो आपको 20 मिनट रोज लगाने हैं Duolingo ऐप के ऊपर। फ्री में आप अंग्रेजी सीखते हैं। ठीक है, तो ये चार अलग-अलग लक्ष्य हैं जो आप चुन सकते हैं। इनमें से कोई एक लक्ष्य आप अपना चुन लेंगे तो Duolingo ऐप फिर उसी हिसाब से आपको अंग्रेजी सिखाता है। ठीक है दोस्तों, तो अभी फिलहाल मैंने साधारण तरीके को चूज कर लिया है कि भाई एक दिन में हमारे पास 10 मिनट का समय होगा Duolingo ऐप के जरिए अंग्रेजी भाषा सीखने के लिए। ठीक है, आप कोई और ऑप्शन भी चूज कर सकते हैं, जैसे गंभीर या जबरदस्त या आसान। ठीक है, तो मैंने साधारण वाला ऑप्शन चूज कर लिया और उसके बाद नीचे जहां लिखा हुआ है आगे बढ़ें, मैंने यहां क्लिक कर दिया। अब देखिए दोस्तों, यहां पर Duolingo ऐप की तरफ से एक और ऑप्शन आपसे पूछ रहा है, आप अपना रास्ता चुनें। अब देखिए दो रास्ते हैं। पहला ये है, क्या आप पहली बार अंग्रेजी सीख रहे हैं, शुरू से शुरू करें। और दूसरा रास्ता है, पहले से ही थोड़ी अंग्रेजी जानते हैं, अपना स्तर यहां देखें। यानी कि अगर आपने आज तक कभी भी अंग्रेजी भाषा सीखने की कोशिश भी नहीं की है तो आपको पहले वाला रास्ता चुनना है, फिर Duolingo ऐप आपको उस तरह से अंग्रेजी सिखाएगा। ठीक है, अगर आप थोड़ी बहुत अंग्रेजी जानते हैं, ठीक है, तो दूसरा रास्ता चुनिए जिसमें लिखा है पहले से ही थोड़ी अंग्रेजी जानते हैं, अपना स्तर यहाँ से देखें, ठीक है। तो मैंने दूसरा चूज कर लिया, आप अगर पहला चूज करना चाहते हैं तो वो चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने दूसरा किया। अब देखिए दोस्तों, हमने दूसरा रास्ता चूज कर लिया। हमें अंग्रेजी सिखाने से पहले Duolingo ऐप हमारा ये स्तर या लेवल जानना चाहेगा कि हमें फिलहाल किस तरह की अंग्रेजी आती है, चाहे वो बहुत ही कम आती हो, लेकिन Duolingo ऐप का जो सॉफ्टवेयर या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से चलने वाला जो सॉफ्टवेयर है वो ये जानकारी चाहता है कि हमें किस स्तर की अंग्रेजी आती है। ये चेक करने के लिए ये एक छोटी सी हमारी परीक्षा लेगा पाँच मिनट की, ठीक है। वो मैं अभी आपको इसमें प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। देखिए लिखा हुआ है, जल्दी आगे बढ़ने के लिए परीक्षा दें, इसमें केवल पाँच मिनट लगेंगे और आपके दिए गए उत्तरों के अनुसार स्तर कम या ज़्यादा किया जाएगा। यानी फिर Duolingo ऐप आपकी इस छोटी सी आसान सी परीक्षा के बाद जो सिर्फ पाँच मिनट की है, आपका स्तर डिसाइड करके उस तरह से आपको अंग्रेजी सिखाना शुरू करेगा। देखिए दोस्तों, सिर्फ मोबाइल ऐप से अगर आप अपने खाली समय में सिर्फ रोज 10 मिनट लगाकर अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो उसका बहुत ही साइंटिफिक तरीका Duolingo ने ढूंढ निकाला है और ये जो सारा प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूं ये उसी प्रोसेस का हिस्सा है, ठीक है। अब हम परीक्षा शुरू करें पर क्लिक करेंगे।
Your car.
अब आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ लिखा हुआ है इसका अनुवाद करें। अब देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी छोटी सी जो पांच मिनट की परीक्षा है यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। सबसे पहला सवाल है इसका अनुवाद करें। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है your car. अगर आप इसको सुनना चाहते हैं कि ये क्या लिखा हुआ है तो ये जो अब ये जो ब्लू बटन है मैं यहाँ क्लिक करूंगा, ठीक है।
Your car.
अब यहाँ लिखा हुआ है your car, ठीक है। अब यहाँ पर your car का मतलब क्या हुआ? छोटी तुम्हारी, छोटा गाड़ी, घर बड़ा। योर का मतलब तुम्हारी, कार का मतलब गाड़ी, ठीक है। तो मैंने चूज कर लिया तुम्हारी गाड़ी। Your car का मतलब है तुम्हारी गाड़ी, ठीक है। अब उसके बाद मैं चेक करें, यानी कि अब मैं यहां चेक पर क्लिक कर दूंगा तो ये सॉफ्टवेयर हमें ये बताएगा कि क्या हमने ठीक अनुवाद किया है, ठीक है। अब मैं आपको चेक करें पर क्लिक करके दिखाता हूं। अच्छी तरह किया, जी हाँ, यानी हमारा अनुवाद ठीक था, यानी हमारी परीक्षा में हमने पहला स्तर पार कर लिया। अब हम आगे बढ़ेंगे, लिखा हुआ आगे बढ़े, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखेंगे फ्रेंड्स, यहां पर लिखा हुआ है सुनकर शब्द चुने। यहां पर देखिए दो ऑप्शंस आपको ऊपर दिख रहे हैं, दो बटन्स, एक बड़ा ब्लू का बटन है, एक छोटा ब्लू का बटन है। जो बड़ा वाला ब्लू का बटन है, अगर मैं उस पर क्लिक करता हूं तो हमें अंग्रेजी में कुछ शब्द सुनने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, हम यहां से जो सुनेंगे वो हमें नीचे जो छोटे-छोटे बॉक्सेस हैं वहां से वो शब्दों को चूज करना है। अब मैंने जब बड़े वाले बॉक्स पर क्लिक किया तो जो भी मैंने सुना वो बहुत जल्दी जल्दी बोला गया। जब मैंने छोटे वाले बॉक्स पर क्लिक किया तो वही शब्द मुझे धीरे धीरे करके सुनाई दिए। आपने देखा होगा छोटे वाले बॉक्स के ऊपर एक कछुए का साइन बना हुआ है, यानी कि जो हमें बड़े वाले बॉक्स में जल्दी जल्दी सुनने को मिलता है, छोटे वाले बॉक्स में धीरे धीरे करके सुनने को मिलता है। एक एक शब्द मोतियों की तरह धीरे धीरे करके कोई व्यक्ति या महिला पीछे से बोल रही है, आप उनको सुनकर नीचे वाले बॉक्सेस में जो भी लिखा है उन्हें चूज कर लीजिए। अब जो मुझे समझ में आया मैं चूज कर लेता हूं। मैंने सुना that is not a newspaper. देखिए फ्रेंड्स, ये जो आपका टेस्ट आएगा वो अलग हो सकता है, ये नहीं है कि ऐसा ही होगा, ठीक है। तो मैं आपको सिर्फ ये दिखा रहा हूं कि Duolingo में किस तरह से आपको ये छोटी सी परीक्षा को पूरा करना है। अब मैं आपको ये बटन प्ले करके सुनाता हूं।
That is not a newspaper. That is not a newspaper.
ठीक है दोस्तों, ये इतना ही आसान है। जैसे जैसे मैंने जो भी शब्द क्लिक किया, इस ऐप के सॉफ्टवेयर ने उस शब्द को बोला, ताकि मुझे ये समझ में आ गया कि जो मैंने सुना था मैंने वही शब्द क्लिक करे हैं या चूज किए हैं। ठीक है, अब मैं चेक करूंगा क्या मैंने ठीक चूज किया है। मैं चेक करें पर क्लिक कर दूंगा। देखिए लिखा हुआ है सही मतलब। ठीक है, अब आगे बढ़ें। अब मैं आगे बढ़े पर कर दूंगा क्लिक।
She drinks water.
अब देखिए ये एक और सवाल आ गया इसी परीक्षा में, जहां पर ऊपर लिखा है इसका अनुवाद करें। अब आप नीचे देखेंगे अंग्रेजी में लिखा है शी ड्रिंक्स वाटर। अब अगर मैं ये सुनना चाहता हूं तो मैं यहां से सुन सकता हूं, जहां पर ये ब्लू बटन लगा हुआ है।
She drinks water.
ठीक है, और जो सामने लिखा है वो तो लिखा ही है अंग्रेजी में शी ड्रिंक्स वाटर। ठीक है, अब मुझे इसका अनुवाद हिंदी भाषा में करना है। ठीक है, इसका क्या मतलब है? ठीक है, शी का मतलब हुआ वह, ठीक है, ड्रिंक्स का मतलब है पीती है, वाटर का मतलब है पानी। ठीक है, तो मैंने कहा वह पानी पीती है। ठीक है, तो ये जो लिखा हुआ है शी ड्रिंक्स वाटर, इसका हिंदी अनुवाद है वह पानी पीती है। ठीक है, अब हम चेक करेंगे, अद्भुत यानी कि ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे।
Girls are intelligent.
अब देखिए एक और अनुवाद करने का यहाँ पर सवाल आ गया है। यहाँ लिखा हुआ गर्ल्स आर इंटेलिजेंट। अब मुझे इसका हिंदी में अनुवाद करना है। मैं चाहूं तो इसको सुन भी सकता हूं ये ब्लू बटन दबाकर।
Girls are intelligent.
ठीक है, तो गर्ल्स का मतलब हुआ लड़कियां, ठीक है, और इंटेलिजेंट का मतलब है समझदार, और आर का मतलब है हैं, लड़कियां समझदार हैं। ठीक है, गर्ल्स आर इंटेलिजेंट का ये अनुवाद हो गया। अब हम चेक कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने चूज किया था लड़कियां समझदार हैं, लेकिन जो सही ट्रांसलेशन या अनुवाद है वो है लड़कियां समझदार होती हैं। देखिए आप नीचे देखेंगे यहां ग्रीन की बजाय रेड निशान आ चुका है। ठीक है, इसका मतलब यह है कि मैंने जो जवाब दिया, ट्रांसलेशन किया, वो सुनने में देखने में तो ठीक लग रहा था, लेकिन एक्यूरेट इंग्लिश नहीं है। ठीक है, तो इसका मतलब यह हो गया कि मैंने ये गलत चूज किया। लेकिन इसका मतलब दोस्तों ये नहीं है कि हमें यहाँ पर इंग्लिश सिखाई नहीं जाएगी। मैं आपकी जानकारी के लिए आपको ये बताता चलूं, यहाँ पर जितने भी परीक्षा में आपसे सवाल पूछे जाएंगे, अगर आपने उन सबका भी गलत जवाब दे दिया, लेट्स से 100%, तो भी ये Duolingo ऐप आपको अंग्रेजी सिखाएगी। Duolingo ऐप सिर्फ ये जानना चाहती है इस परीक्षा के जरिए कि आपको अंग्रेजी भाषा का पहले से कितना ज्ञान है, ताकि उस हिसाब से ये आपको आगे सिखाएगी। ठीक है, आगे बढ़ें। सुनकर शब्द चुने, यानी कि अब हमने सिर्फ सुनना है और सुनने के बाद नीचे जो अंग्रेजी में अलग-अलग ऑप्शंस दिए हुए हैं उनको चूज करना है। Duolingo ऐप ये जानना चाहती है कि हम सुनने के बाद क्या ठीक शब्द चूज कर पाते हैं, और उसी तरह से ये जो छोटा बॉक्स है इसी को अगर हम क्लिक करेंगे तो जो हमने अभी जल्दी-जल्दी सुना वो धीरे-धीरे करके हमें सुनेगा। ये भी मैं दिखा देता हूँ।
Boys and girls.
ठीक है, अब हमने सुना बॉयज एंड गर्ल्स। ठीक है, तो
Boys and girls.
ठीक है, अब हम चेक करेंगे, सही मतलब आगे बढ़ेंगे। इसका अब अनुवाद करना है। ठीक है, अब यहां पर कुछ हिंदी में लिखा हुआ है, इसका अंग्रेजी में अनुवाद करना है। हम कभी नहीं नाचते हैं। ठीक है, और इसका जो अंग्रेजी में अनुवाद हो सकता है वो नीचे बॉक्सेस में लिखा हुआ है दोस्तों। हम कभी नहीं नाचते हैं, इसका जो अनुवाद होगा वो होगा we never dance.
We never dance.
ठीक है दोस्तों, ओके। और उसके बाद मैं चेक करे पर क्लिक करूंगा, ये देख लूंगा कि क्या मैंने ठीक टाइप किया है। अति उत्तम। अगर दोस्तों आपके ये सवाल जवाब गलत भी हो जाते हैं तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। Duolingo ऐप आपको फिर भी अंग्रेजी सिखाएगा। ये छोटी सी पाँच मिनट की परीक्षा इसलिए ली जा रही है ताकि Duolingo ऐप की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर को ये पता चल सके कि आपको कितनी अंग्रेजी भाषा पहले से आती है, ताकि वो उसी हिसाब से फिर आपको अंग्रेजी सिखाएगा। Duolingo ऐप हर किसी को एक ही तरीके से अंग्रेजी नहीं सिखाता है। ये पहले ये जज करता है कि किसी व्यक्ति को किस लेवल की, स्तर की अंग्रेजी की जानकारी है, फिर वो उसी हिसाब से आपको अंग्रेजी सिखाता है। इसीलिए तो सिर्फ 10 मिनट रोज लगाकर आप अंग्रेजी सीख सकते हैं। तो ये बिल्कुल अनोखा तरीका है दोस्तों, ठीक है। इसीलिए ये आपका एक छोटा सा पांच मिनट का यहाँ पर टेस्ट लिया जा रहा है Duolingo ऐप के द्वारा। अब हम आगे बढ़े पर क्लिक कर देंगे। इसका अनुवाद करें, बिल्लियां सफेद हैं। ठीक है, ये हमने अंग्रेजी में अनुवाद करना है, cats are white.
Cat are white.
ठीक है, अब चेक करें पे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने चूज किया था कैट्स आर व्हाइट, लेकिन जो ठीक अंग्रेजी अनुवाद है वो है द कैट्स आर व्हाइट, यानी मैंने ये द या दी नहीं यूज किया था। ठीक है, यानी कि ये मेरी गलती थी, इसलिए यहां पर ये नीचे रेड साइन आ चुका है। ठीक है, घबराने की कोई बात नहीं है, मैंने जब गलतियां की हैं तो आप भी जरूर करेंगे, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब हम आगे बढ़ जाते हैं। इसका अनुवाद करें, वह तुम्हारी किताब है। अब इसको अगर हम अंग्रेजी में अनुवाद करते हैं तो इसका मतलब होगा that is your book.
That is your book.
ठीक है, अब चेक करें, अच्छी तरह किया, आगे बढ़ जाएंगे। इसका अनुवाद करें, वह एक औरत नहीं है, she is not.
She is no a woman. No.
अब देखिए सपोज मैंने ये नो लगा दिया था दोस्तों, गलती से लगाना था नॉट, ठीक है। अब मैं नॉट, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा कि ये जो पीछे के वुमन एंड ए है ये भी मैं हटा दूंगा।
Woman. A.
अब मैं दोबारा से नॉट लगा दूंगा, फिर ए फिर वुमन, ठीक है।
Not. A. Woman.
यानी अगर आपसे कभी गलती हो जाए तो आप इन सबको हटा सकते हैं, ठीक है।
Woman. A. N. It. She.
अब दोबारा से लगा सकते हैं, ठीक है।
She is not a woman.
तो ये आप कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद चेक करें पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे।
Amit runs every day.
अब देखिए यहां पर हम फिर से सुनेंगे कुछ।
Amit runs every day. Amit runs every day.
अब मैंने जो सुना वो ये था, Amit runs every day.
Amit runs every day.
अब देखिए ये एक अंग्रेज व्यक्ति ने अमित को अमित बोला है, इसलिए सुनने में थोड़ा सा वैसा लगा, लेकिन ये इस तरह से मैंने इसका सुनकर, अ, लिख दिया है। अब यहाँ पर चेक करें पर क्लिक करेंगे तो ये ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे, इसका अनुवाद करें, पांच लड़के और चार लड़कियां। अब ये इंग्लिश में क्या बनेगा, अब यहाँ नीचे से हम चूज करेंगे five boys and four girls, ठीक है।
Five boys and four girls.
चेक करेंगे, बढ़िया काम, आगे बढ़ेंगे। अगर आप कहीं पे गलती कर दें तो घबराइए मत। अगर आपके सारे सवाल के सारे जवाब भी गलत हो जाएं तो भी मत घबराइएगा, Duolingo ऐप फिर भी आपको अंग्रेजी सिखाएगा। ये टेस्ट करने का मतलब ये नहीं है कि Duolingo ऐप ये डिसाइड करेगा आपको अंग्रेजी सिखानी है कि नहीं। ये सिर्फ इसलिए टेस्ट लिया जा रहा है कि Duolingo ऐप ये देखना चाहता है कि आपकी अंग्रेजी कितनी अच्छी या बुरी है ऑलरेडी, ताकि उसी हिसाब से फिर वो आपको अंग्रेजी सिखाएगा, ठीक है। अगर आपके सारे भी सवाल गलत हो जाएं कोई चिंता वाली बात नहीं है दोस्तों, ठीक है। अब आगे बढ़े पर क्लिक कर देंगे।
Are we not friends?
अब देखिए यहां पर, अ, लिखा हुआ है आर वी नॉट फ्रेंड्स, इसका हिंदी में क्या अनुवाद होगा, क्या हम दोस्त नहीं हैं, ठीक है। चेक करें, ये ठीक है। अब आगे बढ़ जाएंगे। इसका लिखा हुआ है, इसका अनुवाद करें, क्या आमिर तुम्हारा दोस्त है, is Aamir your friend, ठीक है।
Is Amir your friend?
अब ठीक है, चेक करेंगे, ये भी ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। इसका अनुवाद करें, बिल्लियां काली हैं सफेद नहीं, cats are black not white, ठीक है, चेक।
Cats are black, not white.
तो फ्रेंड्स इस अनुवाद ट्रांसलेशन में भी मैं द लगाना भूल गया, ठीक है। तो इसलिए आप देख सकते हैं नीचे यहां पर रेड साइन आ चुका है। तो हम आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। बेसिकली ये टेस्ट हम इसलिए दे रहे हैं ताकि Duolingo ऐप को ये पता चले कि हमें किस तरह से अंग्रेजी सिखानी है। हम Duolingo ऐप की मदद कर रहे हैं कि भैया हमें इतनी अंग्रेजी आती है, बाकी तुम देख लो, हमें सिखा लो अपने हिसाब से, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे अगला स्टेप आ गया, सुनकर शब्द चुने,
My friend likes cats. My friend likes cats.
ठीक है दोस्तों। अब चेक करें, अब देखिए ये ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ेंगे। इसका अनुवाद करें, मैं छह साल का हूं, आई,
I am six years old.
ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे।
My dog is seven years old.
ठीक है, मैंने ये इसका ट्रांसलेशन कर दिया, चेक करें। ठीक है, आगे बढ़ेंगे।
Dogs are black.
अब आगे बढ़ेंगे, बिल्लियां सफ़ेद होती हैं।
Cats are white. Potatoes and carrots are vegetables.
अब आप देखेंगे दोस्तों, मैंने ऊपर सेलेक्ट किया आलू और गाजरें सब्जियां हैं। अब मेरा उत्तर बिल्कुल सही नहीं है। जो बिल्कुल सही उत्तर है वो है आलू और गाजरें सब्जियां होती हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, सीखने की कोई उम्र नहीं होती है। आप कितना भी अपने आप को समझते हो कि आपको बड़ी अच्छी अंग्रेजी आती है, लेकिन Duolingo ऐप आपको बेहतर अंग्रेजी सिखाता है। अगर आप पिछले 25-30 सालों से अंग्रेजी बोलते हैं मेरी तरह, फिर भी आप गलतियां कर जाते हैं अंग्रेजी के अंदर, तो Duolingo ऐप मेरे लिए भी बहुत काम की है। ठीक है दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी कहा, सीखने का कोई समय या उम्र नहीं होती है। ओके, तो ये ऐप हर किसी के लिए है। अब हम आगे बढ़े पर क्लिक कर देंगे।
Are you my father?
अब मैं इसका ट्रांसलेशन हिंदी में करूंगा। ठीक है, अब चेक कर लेते हैं, ये ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
I like rice and vegetables.
अब देखिए यहाँ जो लिखा हुआ I like rice and vegetables, मैं यहाँ लिख देता हूँ इसका हिंदी में ट्रांसलेशन। ठीक है, अब मैं चेक करे पर क्लिक करूंगा, ये ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ लिखा हुआ इसका अनुवाद करें, तुम्हारे चावल, your, यानी जब भी मैंने ये क्लिक किया तो ये लिखा हुआ आया your rice.
Your rice.
अब चेक कर लेते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नमक नमकीन है, ठीक है, यहाँ नीचे से मुझे चूज करना है।
Salt is salty.
अब आप देखेंगे दोस्तों, मैंने चूज किया सॉल्ट इज साल्टी, ये भी ठीक है, लेकिन जो ग्रामेटिकली 100% करेक्ट इंग्लिश है उसके हिसाब से मैंने गलत चूज किया। देखिए जो इसका एग्जैक्ट अनुवाद हुआ या ट्रांसलेशन हुआ अंग्रेजी का हिंदी में, वो है द सॉल्ट इज सॉल्टी, यानी मैं द लगाना भूल गया, मुझे लगा ही नहीं कि इसकी आवश्यकता है, मैंने लिखा सिर्फ सॉल्ट इज साल्टी। मैंने आपको जैसे बताया, सीखने की कोई उम्र नहीं होती दोस्तों, आप चाहे अपने आप को समझते हो बहुत अच्छी अंग्रेजी आती है, फिर भी Duolingo ऐप से सीख सकते हैं। अब आगे बढ़े पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहां लिखा हुआ आप अपने रोज के लक्ष्य तक पहुंच गए, परीक्षा पूरी हुई, आपके 40 अंक आए हैं। अब दोस्तों हमने Duolingo के ऊपर एक 5 मिनट की ये परीक्षा दे दी। चाहे आपको इस परीक्षा को देने में 10 मिनट लग गए हो, कोई चिंता की बात नहीं है। चाहे आपने सारे सवालों के जवाब गलत दिए हों या आधे सवालों के जवाब गलत दिए हों, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपको Duolingo फिर भी अंग्रेजी सिखाएगा। बस अब Duolingo ऐप को यह पता चल गया आपकी अंग्रेजी का स्तर क्या है, उस हिसाब से अब ये आपको रोज 10 मिनट अंग्रेजी सिखाएगा इसी आसान तरीके से। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे। अब यहां पर देखिए लिखा हुआ आगे बढ़े, यहां पर क्लिक कर देंगे। अब आप देखेंगे दोस्तों जहां पर ये टिक का साइन है ऑरेंज कलर में, यहां ऊपर लिखा है स, यानी कि सोमवार। मैं ये आज आपको रिकॉर्डिंग सोमवार को करके दिखा रहा हूँ, इसलिए इस मोबाइल ऐप में ऊपर लिखा है सोमवार, नीचे लिखा हुआ एक दिन की पारी, रोज की आदत डालने के लिए हर दिन एक पाठ पूरा करें, ठीक है। यानी कि आज सोमवार को Duolingo ऐप मुझे एक पाठ पढ़ाने जा रहा है कि मैं अंग्रेजी कैसे सीखूंगा, ठीक है। अभी मैंने जो परीक्षा दी है दोस्तों पाँच मिनट की, वो सिर्फ एक बार होगी Duolingo ऐप पर शुरू में जब आप डाउनलोड करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, मैं जारी रखें पे क्लिक करूंगा। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है परीक्षा खत्म, आपने अंग्रेजी कोर्स का सात परसेंट हिस्सा खोल लिया है, ठीक है। अब हम आगे बढ़े पर क्लिक करेंगे। आपने एक उपहार खोल लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये ऐप आपको एनकरेज करने के लिए कुछ मनी या आपको कुछ रिवार्ड्स वगैरह देता है, जिसका कोई खास मतलब नहीं है। आप बेसिकली एक अंग्रेजी भाषा सीखने आए हैं। अब आप मुफ्त में प्रयोग करने पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है प्रोफाइल बनाने का समय, अपनी प्रगति सुरक्षित करने और मुफ्त में सीखना जारी रखने के लिए प्रोफाइल बनाएं। देखिए दोस्तों, मैंने जैसा आपको पहले बताया था, Duolingo ऐप 100% फ्री ऐप है। आज भी, कल भी, एक हफ्ते बाद भी, दस महीनों बाद भी, कभी भी किसी स्टेज पर Duolingo के द्वारा आपसे कोई पैसा चार्ज नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर अपनी एक प्रोफाइल बना लेंगे। Duolingo ऐप ये चाहता है कि अगर हम Duolingo ऐप को मुफ्त में इस्तेमाल करना चाहते हैं आगे जब तक चाहें, तो एक प्रोफाइल बना लें छोटी सी, ठीक है। वो एक मिनट लगता है, बना देते हैं। प्रोफाइल बनाए पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर अपनी उम्र लिख देंगे आप, ठीक है। आपकी जो भी उम्र हो, चाहे आप 10 साल के हैं, चाहे आप 15 के, 20 साल के हैं या आप 70 साल के हैं, आप यहाँ पर अपनी उम्र डाल सकते हैं। देखिए ये सब चीज़ें Duolingo ऐप इसलिए पूछता है कि Duolingo ऐप का जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम है, सॉफ्टवेयर, वो ये चेक कर लेगा कि आपको किस तरीके से अंग्रेजी सिखाई जाए। वो उसी तरह से आपको सिर्फ रोज 10 मिनट लगाकर ऐसी अंग्रेजी सिखा देगा जैसी कि शायद आप एक क्लासरूम में रेगुलर अटेंड कर कर सीख पाते, ठीक है दोस्तों। अब हम यहाँ पर जो अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे वो हम फेसबुक से भी कर सकते हैं, गूगल से भी कर सकते हैं। गूगल से मैं सजेस्ट करूंगा क्योंकि अगर आप अपना मोबाइल फ़ोन चलाते हैं तो आपने उसमें अपनी एक जीमेल की आईडी बनाई ही होगी। जैसे ही आप गूगल पर क्लिक करेंगे, Duolingo ऐप ऑटोमेटिकली उस जीमेल आईडी से रजिस्टर हो जाता है, ठीक है। आपको कुछ करना ही नहीं पड़ता, मैं आपको करके दिखा देता हूं। गूगल पर क्लिक कर दूंगा। अब मैंने देखिए यहां से एक ईमेल आईडी चूज कर ली। अब ये Duolingo ऐप ने ऑटोमेटिकली उस जीमेल के जरिए हमें रजिस्टर कर लिया। अब देखिए लिखा हुआ आ रहा है आपका स्वागत है, आपकी प्रोफाइल बन गई है। एक मिनट भी नहीं लगा दोस्तों। अब देखिए लिखा हुआ है मुख्य पृष्ठ पर जाएं, ठीक है, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, Duolingo ऐप ने हमारे लिए कोर्स बनाकर हमारी आंखों के सामने दे दिया है। देखिए ये हमारा कोर्स है दोस्तों।
ये देखिए यहाँ से शुरू होता है जहाँ पर ऊपर लिखा है शब्द एक, शब्द दो, बातचीत, रिश्ते और बहुत सारे देखिए ये सारे हमारे कोर्स के अलग अलग हिस्से हैं। कैटेगरीज हैं जो हमें पूरा करनी है। जब हम यहाँ आखिर में पहुँच जाएँगे तो ये हमारा कोर्स पूरा हो जाता है, 100% फ्री है। ठीक है दोस्तों, ऊपर से शुरू करना है। इसमें आपने जब भी आपको समय मिले, रोज आपको 10 मिनट लगाने हैं। जैसे जैसे आप ये कोर्स पूरा करते चले जाएँगे, ये सब अलग अलग कैटेगरीज खुलती चली जाएँगी। अब जैसे मैं अगर यहाँ नीचे आकर कहीं क्लिक करता हूँ तो यहाँ लिखा हुआ है reach level one in all skills above to unlock, यानी ये अभी लॉक्ड है। ठीक है दोस्तों, जब हम ये ऊपर वाला कोर्स का हिस्सा पूरा कर देंगे तो फिर हम नीचे आएँगे और तब ये खुल जाएँगे। अभी ये लॉक्ड हैं, जो कलरफुल हैं ये अनलॉक्ड हैं और जो अभी ब्लैक दिख रहे हैं आपको ग्रे, ये अभी लॉक्ड हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ऊपर से शुरू करना है जहां लिखा है शब्द एक। ठीक है, मैं यहां क्लिक करूंगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पांच लेवल हैं। ठीक है, अब पहले लेवल पर हम जाएंगे, ठीक है, उसके बाद पांचवें लेवल तक पहुंचेंगे और हर लेवल में तीन तीन लेसन है दोस्तों। ठीक है, अब हम स्टार्ट पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा ये कोर्स शुरू हो चुका है। ये टेस्ट नहीं है दोस्तों, टेस्ट तो हम पहले दे चुके हैं। ये अब हमारा अंग्रेजी सीखने का कोर्स शुरू हो चुका है। ठीक है, Duolingo के ऊपर इतना ही आसान है दोस्तों। सबसे ऊपर लिखा है सही अनुवाद चुने, जो हमारा आज का कोर्स का पार्ट है जिसके लिए हमने 10 मिनट Duolingo को देने हैं, वो अब शुरू होता है। आप कोई भी समय चुन सकते हैं दिन का, सुबह, दोपहर, रात, कभी भी, जब भी आपको समय मिले आप कर लें। ये नहीं है कि आपको एक पर्टिकुलर दिन का समय रोज वही रखना है, किसी दिन सुबह, अगले दिन रात को, उससे अगले दिन किसी और समय। अगर आप बीच में एक दो दिन समय ना निकाल सकें कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो ये जो 10 मिनट का समय है ये आप एक दिन में काफ़ी समय भी दे सकते हैं, यानी आप एक दिन एक दिन में ये 10-10 मिनट का जो स्लैब है ये 5-6 स्लैब्स पूरे कर सकते हैं। लेकिन रिकमेंड ये रहता है कि आप धीरे-धीरे करके करें ताकि आप थके नहीं और धीरे-धीरे करके सीख लें। ठीक है, यानी कि कोई आ, कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। ओके दोस्तों, तो फ्रेंड्स इस अंग्रेजी सीखने के कोर्स का जो आज का हमारा हिस्सा है 10 मिनट का, वो अब शुरू होता है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है सही अनुवाद चुने, मेरी गाड़ी छोटी है, ये अंग्रेजी में अनुवाद करना है। ठीक है, my car is small, my water is small, my house is small, my car is small. Check करें। ठीक है, बढ़िया काम का मतलब हो गया कि हमने काम ठीक किया। अब हम आगे बढ़ जाते हैं।
Your car is big.
अब देखिए यहाँ ये बोलकर भी हमें दिखा रहा है, सुना रहा है। तो यहाँ लिखा हुआ है योर कार इज बिग. अब उसी तरह से हमें इसका नीचे जो हिंदी लिखा है वो हमें ट्रांसलेशन करना है। ठीक है, मैंने लिख दिया तुम्हारी गाड़ी बड़ी है, चेक करें। ठीक है, आगे बढ़ जाएं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ लिखा हुआ आ रहा है सही अनुवाद चुने, मेरा घर छोटा है, माई हाउस इज स्मॉल, ये ठीक है, आगे बढ़ें।
My house is big.
अब देखिए यहाँ पर ये हमें बोलकर भी सुना रहा है और माई हाउस इज बिग लिखा भी हुआ है। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ें। तुम्हारी गाड़ी छोटी है।
Your car is small.
ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों ये हमें एनकरेज करने के लिए Duolingo ऐप से कुछ लिखा हुआ आ रहा है। हम एक साथ सीख रहे हैं। आप इस समय ग्यारह लाख पचहत्तर हज़ार छः सौ बारह लोगों के साथ अंग्रेजी का अभ्यास कर रहे हैं। यानी आज इस वक्त जब मैं आपको ये दिखा रहा हूँ अपने मोबाइल फ़ोन पर, तो करीब करीब 12 लाख लोग Duolingo ऐप से अंग्रेजी सीख रहे हैं दोस्तों। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा लोग इस पर भरोसा करते हैं। क्यों? क्योंकि वो Duolingo ऐप को इस्तेमाल कर कर 100% फ्री ऑफ कॉस्ट अंग्रेज़ी सीख जाते हैं। और सबसे बड़ी बात अपने खाली समय में, और उससे भी बड़ी बात सिर्फ अपने मोबाइल फ़ोन पर। ठीक है, अब हम आगे बढ़े पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर एक और अनुवाद आ गया, मेरा घर छोटा है, my house.
My house is small.
अब देखिए मैंने ये गलती से स्मॉल कर दिया तो मैं इसको पीछे भी कर सकता हूँ।
Small.
अब मैं दोबारा से बिग कर दूंगा।
Big.
ठीक है, अब मैं जब ये यहाँ पर ऊपर नीचे करता हूँ तो ये इससे इसलिए कि अगर मैं कोई गलती कर दूं दोस्तों, ठीक है, तो वो आप भी कर सकते हैं। या चेक करें, ये ठीक
Your car, your car, your car, your car.
ठीक है, मैंने सुना और उसके हिसाब से नीचे से बॉक्सेस में से शब्दों को चुना। अब ये ठीक है कि नहीं चेक कर लेते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। इसका अनुवाद करें, मेरी गाड़ी। अब मैं आपको ये दोस्तों एक अनुवाद गलत करके दिखाता हूं ताकि आपको ये दिखाई दे, समझ आए कि गलत करने से क्या रहता है। अब मैंने मेरी गाड़ी की बजाय मैं लिख दूंगा माई हाउस।
My house.
ठीक है, अब मैं अगर चेक करता हूं तो देखिए यह लिखा हुआ है कि जो सही उत्तर है वो है माई कार। देखिए फ्रेंड्स, नीचे ये जो आपको कलर जब रेड दिखे तो इसका मतलब है कि हमने गलत जवाब दिया है। तो सही उत्तर क्या है, माई कार, तो मैंने गलत दिया। ठीक है, अब हम आगे बढ़ जाते हैं।
Your house.
ठीक है, अब देखिए मैं दोबारा सुनता हूँ।
Your house. Your house.
अब हम आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं, देखते हैं, ये ठीक किया मैंने। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए दोस्तों, अभी तक तो देखिए दोस्तों हमने सिर्फ जो लिखे हुए शब्द थे उन्हीं को आगे पीछे अनुवाद किया। अब हमें यहाँ पर टाइप करना है दोस्तों। ठीक है, यानी कि अब हम, अब जो ऊपर लिखा हुआ है को हम अंग्रेजी में लिखकर यहाँ पर टाइप करेंगे। लिखा हुआ है तुम्हारा घर बड़ा है। ठीक है, अब हमारे पास यहाँ ऑप्शंस नहीं है दोस्तों। अब जहां पर ये एक बहुत बड़ा बॉक्स है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा और मैं यहाँ टाइप करूंगा योर होम इज बिग. अब देखिए Duolingo के हिसाब से हो सकता है ये ठीक हो या हो सकता है ये गलत हो। ठीक है, अब वो हम चेक करेंगे गलत है या ठीक है। देखने में ठीक लग रहा है। अब हम चेक करते हैं। देखिए ये गलत था। जो सही उत्तर है वो है योर हाउस इज बिग, यानी कि जो घर है उसका अंग्रेजी में जो ठीक ट्रांसलेशन है वो हाउस है, होम नहीं है। अब आप समझ रहे हैं दोस्तों कि ऊपर जो ये लिखा मैंने योर होम इज बिग, मतलब तो इसका भी करीब करीब वही है जो ऊपर लिखा है, तुम्हारा घर बड़ा है। लेकिन जो ठीक अंग्रेजी है ग्रामेटिकली वो है योर हाउस इज बिग. मैंने जैसा आपको पहले भी बताया था, अगर आपको पहले से अंग्रेजी आती है तो भी आप Duolingo पर ज़्यादा बेटर अंग्रेज़ी सीखकर अपनी अंग्रेज़ी को पॉलिश कर सकते हैं। क्योंकि हमने या आपने स्कूल कॉलेज बहुत पहले शायद अटेंड किया हो, हमें शायद ग्रामेटिकली अपनी अंग्रेज़ी उतनी अच्छी हम नहीं रख पाए, उसमें धीरे धीरे करके चेंजेस होते चले गए, ठीक है। तो अगर आप पहले से समझते हैं कि आपको बड़ी अच्छी अंग्रेज़ी आती है तो भी आप Duolingo ऐप से बेहतर अंग्रेज़ी सीख सकते हैं, और नहीं आती है तो तो ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया रामबाण एक ऐप है ही, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे, इसका अनुवाद करें, मेरी गाड़ी, माई,
My car.
चेक करें, बढ़िया। आगे इसका अनुवाद करें, यहाँ अब मुझे दोबारा से टाइप करना है, तुम्हारा घर बड़ा है, क्योंकि दोस्तों मैंने पिछली बार ये गलत टाइप किया था, याद होगा मैंने हाउस की जगह होम लिख दिया था, तो अब ये मुझे दोबारा ये मौका देता है कि मैं अब ठीक लिखूं, ठीक है दोस्तों। अब चेक करते हैं, इस बार ठीक किया मैंने, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे। आपने आज चौवन अंक कमाए हैं, पाठ पूरा हुआ, दस अंक मिले आपको, कॉम्बो बोनस चार अंक। ये इसका कोई अपना कोई रिवार्ड सिस्टम है जिसका अभी कोई मतलब नहीं है दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों हमारा आज का 10 मिनट का जो पाठ था वो पूरा हो चुका, क्योंकि हमने याद होगा आपको ये चूज किया था कि 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट और 20 मिनट में से हम रोज 10 मिनट लगाकर अंग्रेजी सीखना चाहते हैं। अगर दोस्तों आपके पास एक दिन में 10 मिनट से ज्यादा का समय है तो यहाँ आगे बढ़कर आप दूसरे शब्द पर आ सकते हैं। अब देखिए दोस्तों हमने ये पहला वाला जो लेसन है ये पूरा कर दिया है, ठीक है। अब हम चाहें तो यहाँ पर दूसरा पाठ भी आज ही शुरू कर सकते हैं। हाँ, ये ऑप्शन भी है दोस्तों कि आप या तो ये पाठ रोज 10-10 मिनट का पूरा करते जाएं जब भी आपको समय हो, और अगर आप चाहें तो एक ही दिन में 10 पाठ पूरे कर सकते हैं। ये आपकी चॉइस है। Duolingo ऐप की तरफ से आपको ये फैसिलिटी मिलती है कि आप चाहें तो सारा कोर्स दो चार पाँच सात दस दिन में ख़त्म कर दें, या आप धीरे धीरे करके काफ़ी दिनों में करें। ये आपकी चॉइस है कि आपके पास कितना समय है, ठीक है। लेकिन एक दिन में एक पाठ आपको पूरा करना ही होता है। अब दोस्तों अगर आप ये चाहें कि आपको एक दिन में एक से ज़्यादा लेसन या पाठ पूरा करना है, आपके पास समय है किसी दिन, अगर किसी दिन समय नहीं है तो आप नहीं करेंगे, जिस दिन समय है आपने एक पाठ कर लिया। अगर आपके पास एक से ज़्यादा पाठ पूरा करने का समय है तो देखिए यहाँ पे ये चार अलग-अलग यहाँ ऑप्शंस दिख रहे हैं पूरे कोर्स के अंदर से, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर जो जो ऑप्शंस खुले हुए हैं आपके कोर्स के, वो आप इनमें से कोई भी खोलकर कोर्स के उस हिस्से को पूरा कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि पहले से ही शुरू करना है आपने, दूसरे से, तीसरे से या चौथे से आप कोई भी खोल सकते हैं। अब जैसे मैंने ये रिश्ते वाला खोल दिया तो मैं यहाँ पर शुरू करें पे क्लिक करूंगा तो ये वाला पार्ट शुरू हो जाएगा। यानी कि Duolingo ऐप हमें कभी ये नहीं कहेगा कि भैया आज का कोटा पूरा हो गया कल आना। आपके पास समय है, आप जितना मर्जी कर लीजिए, ठीक है। तो ये नहीं है कि आपने एक दिन में सिर्फ 10 मिनट का ही पाठ पढ़ना है। वो तो Duolingo हमारी सहूलियत के लिए हमें ये कहता है भी कम से कम 10 मिनट तो लगा दो रोज के, अगर अंग्रेजी सीखना चाहते हो।
और धीरे धीरे करके सीख जाओगे। अगर आप ज़्यादा समय लगाना चाहें तो वो ऑप्शन है यहाँ पर, ठीक है। अब मैं शुरू करें पर क्लिक करूंगा तो फिर वही चीज़ शुरू हो जाएगी। मैं आपको शुरू करें पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। अब देखिए शुरू हो गया, आप देख रहे हैं। तो अब मैं इसको फिलहाल काट देता हूँ ऊपर से। अब देखिए मैं वापस आ गया। अब मैं अगर मैंने अभी रिश्ते पर क्लिक करके दिखाया, अब मैं बातचीत पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर शुरू करें पर क्लिक करेंगे।
By.
अब देखिए ये दूसरा मेरा 10 मिनट का लेसन शुरू हो चुका है दोस्तों। मैं चाहूँ तो इसको आज कर लूँ, मैं चाहूँ तो इसको अगले दिन कर लूँ, मैं चाहूँ तो इस तरह के ये जितने भी लेसन जो अभी तक खुले हैं कलर्ड, ये मैं सारे आज ही पूरे कर लूँ। ये आपकी चॉइस है दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, डुओलिंगो ऐप आपको हर तरीके से अंग्रेजी सिखाता है। ये आपको अंग्रेजी बोलना सिखाता है, ये आपको अंग्रेजी में कुछ भी सुनकर उसका मतलब समझना सिखाता है। इसके अलावा डुओलिंगो ऐप आपको अंग्रेजी से हिंदी में और हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद या ट्रांसलेशन करना भी सिखाता है। अगर आप ये सब चीज़ें सीख लेते हैं तो आप अंग्रेजी सीख गए। एक भाषा में यही सब कुछ तो होता है। अभी तक मैंने आपको दिखाया कि अंग्रेजी को सुनकर और ट्रांसलेट करके कैसे सीखना है। अब मैं आपको ये भी दिखाऊंगा, डुओलिंगो ऐप आपको अंग्रेजी बोलना भी सिखाता है, क्योंकि अभी तक आपने अंग्रेजी बोली ही नहीं। आपने सिर्फ जो भी स्क्रीन पर आया डुओलिंगो ऐप के अंदर सिर्फ अनुवाद ही किया या सुनने के बाद आपने चूज किया कि जो आपने सुना वो अंग्रेजी में क्या था, वो आपने वहां पर टाइप कर दिया, ठीक है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि आप किस तरह से डुओलिंगो ऐप पर बोलकर भी अंग्रेजी सीखेंगे, यानी आप अंग्रेजी बोलना भी सीखेंगे दोस्तों, ठीक है, और वो भी मोबाइल फोन से ही। वो आपको इसी कोर्स में कहीं नीचे किसी ना किसी स्टेज पर दिखाई देगा। ये आपको बीच में कहीं ना कहीं इस कोर्स में अंग्रेजी बोलना भी सिखाएगा, ठीक है। वो हमने पहले से चूज करके रखा हुआ है, वो अभी आप अगर देखना चाहेंगे तो नहीं होगा। जब आप इस कोर्स को शुरू कर देंगे तो बीच में कहीं ना कहीं वो ऑप्शन भी आपको दिखेगा, ठीक है। अब मैं आपको वो वाला ऑप्शन भी अपने मोबाइल फोन पर दिखाने जा रहा हूं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ये एक लेसन आपके सामने खुला हुआ है। इसमें सबसे ऊपर लिखा है इस वाक्य को बोलें, नीचे लिखा हुआ है we will be playing cricket tomorrow, ठीक है। यानी ये जो लिखा हुआ है we will be playing cricket tomorrow, बीच में जहां पर ये ब्लू कलर का एक बटन है जहां पर माइक का साइन लगा हुआ है, जैसे ही आप यहां पर क्लिक करते हैं, ठीक है, तो हम बोलना शुरू कर देंगे, अपने मोबाइल फोन में ही बोलना शुरू कर देंगे। मोबाइल फोन आपसे एक डेढ़ फुट की दूरी पर है तो भी ठीक है, या आप अपने मोबाइल फोन में हैंड्स फ्री लगाकर उसके माइक में भी बोल सकते हैं। हालांकि आपके मोबाइल फोन का जो इनबिल्ट माइक्रोफोन है वो भी आपकी आवाज़ को बहुत अच्छी तरीके से एक दो फुट से पिकअप कर लेता है दोस्तों, ठीक है। तो जैसे ही हम ये जो ब्लू कलर का स्क्वायर है जिसमें माइक बना हुआ है यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमें बोलना होगा। तो अब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूं। अब देखिए मैंने क्लिक कर दिया। अब मैं यहाँ बोलूंगा we will be playing cricket tomorrow. अब देखिए यहाँ लिखा हुआ आ गया अति उत्तम, आगे बढ़ें। ठीक है, अब आगे लिखा हुआ आ रहा है इस वाक्य को बोलें, Aamir will have eaten his fruits. अब मैं जैसे ही ये जो ब्लू कलर का माइक्रोफोन वाला बटन है यहाँ क्लिक करूंगा तो मैं जब ये सब बोलूंगा तो ये Duolingo ऐप का सॉफ्टवेयर ये चेक करेगा कि क्या मैंने ठीक बोला है। तो इस तरह से ये मुझे बताएगा कि मैंने ठीक बोला या गलत बोला। तो इस तरह के भी बहुत सारे सवाल जवाब यहाँ पर होंगे। तो ये मुझे हर तरीके से सिखाता है दोस्तों। आप ये मत सोचिएगा, जैसा मैंने आपको शुरू में बताया था यार ऐप से ही अगर अंग्रेजी भाषा सीखने लग गए तो क्लासरूम में जाने की क्या आवश्यकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि क्लासरूम में जाने की आवश्यकता नहीं है। क्लासरूम में अंग्रेजी या कोई भी भाषा तो पिछले सैकड़ों सालों से पूरी दुनिया में लोग सीखते ही हैं, लेकिन अब 21वीं सदी में 2020 में सीखने का, पढ़ने का तरीका बदल चुका है दोस्तों। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए इस तरह के सॉफ्टवेयर्स आ चुके हैं जो आपको आपके मोबाइल फ़ोन से ही अंग्रेज़ी या कोई भी भाषा सिखा देते हैं दोस्तों। आपकी जेब से एक पैसा खर्च नहीं होता है, आप अपने खाली समय में ये सब कुछ करते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप ये जानकारी चाहें कि Duolingo ऐप से जो आप अंग्रेजी सीख रहे हैं वो आप कितनी सीख चुके, लेट्स से आपको सीखते हुए दो चार पांच दिन हो गए, अब आप अपनी तसल्ली के लिए जानना चाहें कि भैया मैं Duolingo ऐप से अंग्रेजी सीख चुका हूं, लेकिन मैं किस लेवल या किस स्तर की अंग्रेजी सीख चुका हूं, ताकि आप मोटिवेट रहें। ठीक है, तो Duolingo ऐप आपको ये भी बताता है दोस्तों। ठीक है, अब वो कैसे बताता है, आप देखेंगे जहां पर ये एक साइन बना हुआ है, ये देखिए जहां एरो आया है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा, देखिए सबसे ऊपर मेरा नाम आ गया sanjiv kumar. ठीक है, उसके नीचे मेरा यूजर नेम है। ठीक है, अब मैं जब जुड़ा हूं अगस्त 2020 को, ठीक है, और उसके नीचे आंकड़े दिख रहे हैं, यानी कि मैंने Duolingo ऐप से अभी तक आपके सामने जितना भी आपको दिखाया उतना कितना कहां तक पहुंचा मैं, मैंने एक दिन की पारी पूरी कर ली है, चौवन अंक मेरे बन चुके हैं, दो मैंने क्राउन्स कमा लिए हैं और मैं कांस्य लीग में पहुंच चुका हूं। यानी कि Duolingo ऐप मुझे एनकरेज करने के लिए मुझे ये भी दिखाता है कि मैं कहां तक पहुंच चुका, कितना सीख चुका, मेरा लेवल क्या है। अब मैं अगर ये देखना चाहूं और कुछ दिनों के बाद कि पूरी दुनिया में जितने भी लोग अंग्रेजी सीख रहे हैं उनमें मेरा लेवल क्या है, यानी मेरे सीखने का जो जुनून है या जो स्तर है वो कितना अच्छा या बुरा है, वो भी मैं देख सकता हूं दोस्तों। देखिए एक और साइन ये जो आपको ब्लैक का दिख रहा है, मैं अब यहां क्लिक करूंगा। अब देखिए यहां लिखा हुआ है अनलॉक लीडर बोर्ड्स, मुकाबला शुरू करने के लिए और आठ पाठ पूरे करें। यानी कि जब आप आठ पाठ, आठ लेसन पूरे कर लेंगे, चाहे वो आप एक दिन में करें, दो दिन में, आठ दिन में या अठारह दिनों में, ठीक है, आप जब आठ पाठ पूरे कर लेंगे दस दस मिनट के, तो आप ये देख सकेंगे यहां पर आकर कि आप पूरी दुनिया में जितने भी लोग अंग्रेजी सीख रहे हैं वहां पे आपका लेवल क्या है।
आपको इससे जजमेंट हो जाएगी कि क्या आप ठीक दिशा में जा रहे हैं, आपका जो सीखने का स्तर है या जो तरीका है या जितना आप सीख रहे हैं क्या वो ठीक सीख रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये भी आप यहाँ पर चेक या जज कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपसे एक आसान सा सवाल पूछूंगा, आपको उसका जवाब इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखकर देना है। तो फ्रेंड्स, सवाल ये रहा आपके स्क्रीन पर। आप देख सकते हैं दोस्तों, हिंदी में एक सेंटेंस या वाक्य लिखा हुआ है, मैं आपका शुभ चिंतक हूं। जी हां, ये लिखा हुआ है, मैं आपका शुभ चिंतक हूं। तो दोस्तों, आपको इस वाक्य का अंग्रेजी में अनुवाद या ट्रांसलेशन करना है और इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर लिख देना है और सही जवाब देने वाले 10 लोगों को चुना जाएगा और उन्हें एक एक हजार रुपए का paytm cash तुरंत भेज दिया जाएगा। और इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैं खुद आपको विनर्स के नाम अनाउंस करके लिखकर बताऊंगा और मैं अपने उस कमेंट को इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ऊपर पिन कर दूंगा ताकि आप भी देख सकें कि क्या आपका नाम विनर्स में है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप कोई part time income का साधन ढूंढ रहे हैं या आपको एक फुल टाइम जॉब की आवश्यकता है तो मैंने इन दोनों विषयों के बारे में काफ़ी वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल रखे हैं और मैंने इन दोनों विषयों की एक डिटेल्ड प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है। मैं उनके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिख दूंगा, आप जाकर उन वीडियोस को भी जरूर देख लीजिए। तो ये थी video friends, thank you very much.